दिवाली पार्टी से अगर आप भी थक गए हैं तो आज मैं आपके लिए शेयर कर रही हूँ आपके साथ एकदम टेस्टी, हेल्दी और इजी रेसिपी, जो कि एकदम स्वादिष्ट है और इजी भी है। तो चलिए बनाने के लिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ एक फ्राई पैन को गर्म कर लीजिए, उसमें हम थोड़ा सा मूंगफली रोस्ट कर लेंगे। एकदम लो फ्लेम में रोस्ट करना है आपको। ये देखिए इस तरह से ज्यादा यहाँ पे रोस्ट नहीं करना आपको, बस हल्के हल्के से इसके छिलके अलग हो जाए, कोई भी इसमें दाग नहीं आनी चाहिए काले काले, ऐसे हम निकाल लेंगे रोस्ट करके। और इसके छिलके भी आपको निकाल लेना है, आप चाहे तो छिलके के साथ भी यूज कर सकते हैं, पर मैं यहाँ पे इसके छिलके को हटा लूंगी। तो इसे रख देती हूँ ठंडा होने के लिए। अब यहाँ पे हम लेंगे बनाने के लिए, मैं पहले सुबह ही तीन से चार आलू को बॉईल करके रखी थी, क्योंकि यहाँ पे मैं बना रही हूँ chaat बोल सकते हैं या मिक्स salad भी बोल सकते हैं आप, जो भी आपको बोलते होंगे। तो यहाँ पे तीन से चार आलू को छील लीजिए अच्छे से और उसे छोटे छोटे पीसेस में कटिंग कर लेंगे हम। अगर आप प्याज खाते हैं तो प्याज के भी चॉप करके ले लीजिएगा। ये रेसिपी आप, ये जो मैं बना रही हूँ ये काफ़ी हेल्दी है और ये कभी भी आप छोटी मोटी भूख में बना सकते हैं, शाम के टाइम या सुबह मॉर्निंग के ब्रेकफास्ट में भी अगर आप डाइट चार्ट कर रहे हैं तो ये यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने आलू को कटिंग कर ली है। आप कोई भी यहाँ पे ले सकते हैं, ब्रोकली भी ले सकते हैं, जो आपको पसंद है वो वेजिटेबल का भी यूज़ कर सकते हैं, पर मैं यहाँ पे सिर्फ आलू का और Paneer का यूज़ की हूँ। आप चाहे तो ब्रोकली को बॉईल करके ले, ले, ले लीजिए या गोभी को, बीन्स को, गाजर को, जो भी आपको लेना चाहते हैं ले लीजिए। यहाँ पर एक टमाटर को मैं चॉप कर लेती हूँ बारीक बारीक। आप प्याज खाते हैं तो प्याज को चॉप कर लीजिए। थोड़ी सी यहाँ पे हरी मिर्च को चॉप कर लीजिए अगर तीखा खाना पसंद करते हैं तो, और नहीं तो स्किप कर सकते हैं। हरा धनिया को भी मैं यहाँ पे चॉप कर रही हूँ। सारी चीज़ों को पहले तैयार कर लेंगे। और ये रेसिपी अगर आपको अच्छी लगे तो मैं कहूँगी कि आप सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, फॉलो जरूर कीजिएगा। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ, रिलेटिव के साथ भी शेयर कीजिएगा। बहुत ईजी रेसिपी है, बहुत ही आसान है। और ऐसे घरों में आलू अक्सर उबले रहते हैं, क्योंकि मैं अक्सर जब भी आलू उबालती हूँ तो थोड़ी सी आलू रख लेती हूँ, ज़्यादा ही उबालती हूँ, ताकि ऐसी चीज़ें हमें बना बना के अक्सर खाते रहती हूँ। शाम की भूख में हो या जैसे कि हम दोपहर के खाने के बाद शाम होती है ना, लगता है कुछ थोड़ा सा चटपटा खा लें। और मैं तो चटोरी हूँ, आपको तो पता ही है कि मैं कितनी चटोरी हूँ, हमेशा नया नया चटपटा चीज़ खाने का मन मुझे होते रहता है। तो इसलिए मैं जब भी आलू उबालती हूँ तो तीन चार आलू ज़्यादा ही उबालती हूँ ताकि ऐसी चीज़ें खा सकूँ। तो ये सारी चीज़ें को हम कटिंग कर लेंगे इसी तरह से। देखिए सारी चीज़ें कटिंग हो गई। अब यहाँ पे दो चम्मच मैं ऑयल ले रही हूँ। मैं यहाँ पे सरसों तेल का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो कोई भी ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पे आलू को हम फ्राई कर लेंगे, सेलो फ्राई, ज़्यादा ऑयल का यूज नहीं करना है। आप चाहे तो बगैर फ्राई किए भी बना सकते हैं।
कटिंग करके, पर फ्राई करने से क्रिस्पीपन आ जाएगा और स्वाद बहुत ही अलग हो जाएगा। अगर आप ब्रोकली वगैरह डाल रहे हैं तो उसे स्टीम कर लीजिए या पानी में पका सकते हैं। मैं यहाँ पे कोई भी वेजिटेबल उतना यूज़ नहीं कर रही क्योंकि बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में हो जाती है, इसलिए मैं सिर्फ़ आलू और Paneer का यूज़ कर रही हूँ। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे क्रिस्पीपन आ गई है आलू में इस तरह से। अब इसे हम निकाल लेंगे। मीडियम फ्लेम में इसे हम फ्राई करेंगे। थोड़ा सा नमक डाल दी हूँ इसमें ताकि स्वाद एक अच्छा से इसमें फ्लेवर आ जाए। थोड़ी सी हल्दी स्प्रिंकल की हूँ तो कि ताकि इसमें देखने में बहुत ही अच्छी लगे। अब यहाँ पे हम डाल लेंगे Paneer. Paneer के पीसेस को भी मैं छोटे छोटे पीसेस में कटिंग कर ली थी पहले ही। अब यहाँ पे इसे हम, इसे भी फ्राई कर लेंगे मीडियम फ्लेम में, जो कि अच्छे से ये फ्राई हो जाएगी क्रिस्पी क्रिस्पी होने तक। थोड़ी सी काली मिर्च, थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा यहाँ पे Kasmiri lal mirch ले रही हूँ, जो कि देखने में अच्छा लगे, क्योंकि ये तीखा नहीं होता है और बहुत ही अच्छी इसमें देखने में कलर आ जाती है। तो इसे मैं किस इसे भी अच्छे से फ्राई कर लीजिए, सेलो फ्राई। अब यहाँ पे मैं चने को, काले चने को रात भर के लिए भिगो के रखी थी, जो कि अच्छे से भीग गई थी। उसे मैंने अच्छे से सीटी लगा के या वैसे ही आप उसे सॉफ्ट होने तक पका लीजिए और उसे भी हम इसी में भून लेंगे। आप चाहे तो स्प्राउट का यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि स्प्राउट थोड़ा सा हेवी हो जाती है शाम के समय खाने में, इसलिए मैं यहाँ पे चने को पका के यूज़ कर रही हूँ। अब इसे हम भून लेंगे। इसमें तेल भी है, मसाले भी है, सारी चीज़ें हैं, कुछ भी डालने की ज़रूरत आपको नहीं है। सेम उसी फ्राई पैन में मैंने इसे भून लिया है। अब हम इसे निकाल लेंगे किसी बड़े से बर्तन में, मिक्सिंग बॉल में या भगोना में, जो भी बोलते हैं आप, उसमें निकाल लीजिए। अब यहाँ पे जो भी अब मैं यहाँ पे तैयार की हूँ, आलू, Paneer, टमाटर, हरी मिर्च, हरा धनिया, मूंगफली, सारी चीज़ों को इसमें हम डाल लेंगे। जितने भी अगर प्याज ले रहे हैं तो प्याज को डाल लीजिए, वेजिटेबल्स ले रहे हो वो डाल लीजिए, सारी चीज़ों को डाल लीजिए। तीखा के अगर ज़्यादा खाते हैं तभी हरी मिर्च चॉप करके डालिएगा, नहीं तो आप हरी मिर्च को स्किप कर सकते हैं। अब यहाँ पे चाट मसाले का यूज़ कर सकते हैं, या जो मैं पहले वीडियो में मसाले बनाई थी वो आप देख सकते हैं, वो मसाले का यूज़ कर रही हूँ मैं यहाँ पे, क्योंकि मसाले बना के रखती हूँ घर पे ही मैं चाट मसाला, जिसमें नमक, चीनी, हींग सारी चीज़ें होती है और बहुत सारी चीज़ें आप वीडियो देख सकते हैं पिछले वीडियो में। हम थोड़ा सा नींबू निचोड़ लेंगे, स्वाद के अनुसार नमक डाल लेंगे। अब सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे। अब ये हमारी chaat तैयार है, एकदम इजी वाली, क्विक वाली, और ये खाने देखने में जितने लग रही है ना, खाने में उससे कहीं ज़्यादा टेस्टी लगती है। ये सारी चीज़ों को मिक्स कर दिया। ये देखिए लुक कितनी अच्छी आ रही है ना, बस जितनी अच्छी आ रही है ना, ये तो मैं बनाई थी थोड़ी सी ही, पर चट चुटकियों में ये खत्म हो गए थे। ये बनाए थे मैं संडे को शाम के समय खाने में, जो कि लगता है शाम के समय कुछ खाएँ जो कि हेल्दी भी हो और खाने का मन भी होता है। तो इस तरह से बना के आप जरूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है खाने में और अच्छी भी लगती है और हेल्दी भी है ये। तो इस तरह से जरूर बना के ट्राई कीजिएगा। कैसी लगी मेरी रेसिपी कमेंट करके जरूर बताइएगा, अच्छी लगी तो भी बताइएगा और बुरी लगी तो भी कमेंट कर सकते हैं आप।
Thank you watching my video, bye bye, take care. तो मिलती हूँ मैं नई रेसिपी के साथ। सी यू.